हेलो गुड इबनिंग फ्रेंट्स आयम असोख सर एसी सी फुलप्राइस वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्रेब करके घंटी के आइकोन को दावा दें जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले चलिए शुर संख्या पद्धती binary number system शुरू कर रहे हैं देखे दोस्तों द्वी आधारी संख्या पद्धती में केबल दो अंक सुन्य तथा एक का उप्योग होता है इसमें संख्या सुन्य को सुन्य तथा एक को एक से निरूपित किया जाता है अन्य संख्याओं को जीरो और एक के सन्योग द्वारा निरुपित किया जाता है दुई आधारी संख्या पद्धती में पर्युक्त अंकों की संख्या केवल दो है अता दुई आधारी संख्या पद्धती का आधार दो होता है अब आगे कि कुछ अंकों की दुई आधारी संख्या इस परकार होती है जैसे दस्मिक संख्या द्वी आधारी संख्या द्वी आधारी संख्या जीरो एक एक दू का एक जीरो तीन का एक एक चार का एक जीरो जीरो पांच का एक जिरो एक, छो का एक, एक जिरो, साथ का एक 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 दस्मिक संख्याँ, जीरो से नौ तक का जो अंक होती है, जो संख्याँ होती है, उसे दस्मिक अंक या दस्मिक संख्याँ कहते हूं जो संख्याँ जीरो से लेकर नौ तक के अंकों से बनी होती है, वह दस्मिक संख्याँ होती है, परन्तु दुवियाधारी संख्याँ केवल जीरो और वन से बनी होती है हम कुछ दसंख्याओं को दुएधारी संख्या में प्रिवर्तन करके आपको दिखाते हैं देखिए दस्मिक संख्या का आधार दस और दुएधारी संख्या का आधार दो होती है 10 मिक संख्या जैसे 8 को हम ऐसे लिखते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं त्योंकि इसमें आधार 10 होती है क्योंकि 0 से 9 तक total कुल अंग 10 होते हैं इसलिए आधार 10 होता है परंतु दूए आधारी संख्या में केबल 2 अंग होते हैं 0 और 1 इसलिए इसके आधार दो होते हैं हम 8 को दूए आधारी संख्या पद्धती में परिवर्तन करके दिखाते हैं जिसके लिए दो वीधियां होती है एक पहला भाग वीधि दूसरा वेट वीधि या भार वीधि तो पहले हम भाग वीधि से देखेंगे देखेंगे आठ बराबर और यह द्वियांधारी संख्यां में आठ का मान कितना होगा यह दिखाना है में तो देखिए सबसे पहले क्या करते हैं आठ का फैक्टर करते हैं और से लिखते जाते हैं यहां पर हम से फ़ल लिखेंगे और हमेशा दो से डिवाइड करेंगे हमेशा दो से ही भाग देंगे इसमें दो से भाग दिया आठ में चार हुई से फ़ल जीरो रहा पुना दो से भाग देंगे दो दुनी चार से फ़ल जीरो रहा पुना दो से देंगे संख्यां को हम उपर से नीचे की और लिखेंगे आता आठ बराबर एक जीरो जीरो मिलेगा तो ये हो गई आठ की द्वी आधारी संख्यां पध्धती में मान अर्थात आठ का बैनरी नमबर कुना हम नौका देखते हैं इसी प्रकार नौका देख लेते हैं नौका कितना होता है हमें जब कभी भी याधारी संख्यां पधती में बदलना होगा हम जब भी फ्यक्टर करेंगे दो से ही करेंगे यहां से इस पल लिखेंगे दो चोकी आठ बच गया से सफल एक फिर देंगे दो से दो दूनी चार से सफल जिरो दो यह कांदू से सफल जिरो आता नो बराबर एक जीरो जीरो एक इतना होगा यह आधार है यह दो जो यहां पर लिखा गया है वह वैंडी नमर को सुचित करता है अन्था हम एक जीरो जीरो एक को एक आधार एक पर देंगे जो की गलत है इसे हम अंक बाय अंक परहेंगे एक जीरो जीरो एक एक जीरो जीरो एक ऐसा परना इसको इस परकार आगे कुछ संख्यां हम और देखते हैं हम 15 का गयात करते हैं क्या करना है कि दूसरे 15 को डिवाइड करना है अब हम यहां पर सेशफल वैसे आंक में नहीं लिखेंगे यह बाइड डिफोल्ट लिखते जाएंगे दूसरे 14 सेशफल एक दूती आचा सेशफल एक दूएक आंदू सेशफल एक इसको जैसे ही मैं इसे लिखेंगे नीचे से उपर की ओर तो यह हो जाएगा अता 15 बराबर 1111 यह हो गया पंदरा का बाइनरी नंबर दूए आधारी संख्या इसी परकार हम कुछ क्वेश्चन आपको देते हैं आप उसे निकाल कर देखिए और फिर हमें कमेंट्स कीजिए कि आपका एंसर कितना मिला अगर आपके कमेंट्स में इंसर गलत होंगे तो हम आपको बताएंगे अन्था उमीद करते हैं कि आप इसे बढ़ियां से समझे होंगे अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और आराम से आप इसे ग्याद कर सकते हैं किसी भी दस्मिक अंक पधती का आप दुयाधारी संख्या निकाल सकते हैं आराम से निकाल सकते हैं अच्छे से निकाल सकते हैं इन संख्यों का दूयाधारी संख्यां आप निकाल के देखिए एंसर हमें कमेंट्स कीजिए उमीद करते हैं कि आप लोग इसे अच्छे से समझे होंगे और इसे अच्छे से बनाएंगे और आप से बन जाना चाहिए हमें उमीद है कि आपको दूयाधारी संख्या अच्छी से समझ में आई होगी दस्मिक संख्या से दूयाधारी संख्या में बदलना हम आपको अच्छे तरीके से समझा सुके हैं ये था हमारा भाग वीधी हम दूसरी वीधी अभी आपको बताते हैं जो है हमारा भारवीधी हमें जिस किसी भी दस्मिक संख्यां का द्वियाधारी संख्यां प्राप्त करना होता है तो हम सर्व पर्थम अंग को इधर से दुगुन्णा दाइं से बाइं और एक से शुरू करके उसे दुगुन्णा करकर के लिखते जाते हैं एक दो चार आठ शुल बत्तीस चोंसट आगे इसी प्रकार है अब हम आपको बताते हैं कि इसे ग्यात कैसे करना है मान लिजिए कि हमें अठारा का द्वियाधारी संख्यां चाहिए अठारा का द्वियाधारी संख्यां ग्यात करना है तो कैसे ग्यात करना है तो सबसे पहले देखिए उपर जो हमने अंके यहां पर दी है इन में से किस किस को जोर कर अठारा आता है तो देखिए 16 दू तो हम ये तो आपको समझाने के लिए हमने ये लाइने लिखी थी तो देखिए कि 18 से चोटी संख्यां कहां तक है तो एक दू चार आठ शोला ये 18 से चोटी संख्यां हो गई इन में से किसके संख्यां का योग 18 होता है शोला और दो का तो जिस जिसका योग हमने किया 18 हो गया उस उसका एक बांकी सभी का जीरो लिखेंगे इस परकार हमें 18 का दू याधारी संख्यां 10010 पराप्त हो गया अगला प्रस्ण देखिए अगला देखिए जैसे हमें 13 का गयात करना है हम क्या करते हैं 13 से चोटी संख्यां कैसे आठ चार दो एक हमेशा इसे हम दाई से बाई और लिखेंगे और एक से शुरू करके उसे दुगुना करते जाएंगे ध्यान रखिए कि 13 किसकिस को जोर के आता है एक आठ चार बारह और एक तेरा देखिए आठ चार एक बांकी जो संख्यां बच गया दो उसके सामने हम जीरो लगा देते हैं अर्थात सुन्य लिख देते हैं इस परकार हमें 13 काद्वियाधारी संख्यां परत्थ हो गया 1101 उमीद करते हैं दोस्तों कि आपको भार वीधी भी बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा हम प्रयास करते हैं कि आपको अधिक से अधिक बड़े से बड़े सभी अंकों का या दस्मिक संख्यां से द्वियाधारी संख्यां अच्छी तरख से निकाल पाएं उसके लिए हम आपको एक बड़ा अंक अर्था 50 से उपर के अंकों का भार वीधी से यह निकालना सिखाते हैं दोस्तों, कितना भी बड़ा संख्या क्यों नहों उसका हम द्वियाधारी संख्यां आसानी से निकाल सकते हैं चाहे वह भागवीधी हो या फिर भारवीधी भागवीधी से पहले हम बासट का ग्याद करेंगे भारवीधी से पुना इसका हम भागवीधी से भी ग्याद करके आपको दिखाएंगे तो देखिए स्टार्ट करते हैं तो लिखे दर से एक दो चार आठ शोल बत्तिस चौशट अर्था यह संख्यां चौशट से छोटा है तो इनहीं में से अंकूं का योग बासट हो जाना चाहिए तो और से देखिए 32, 16, 48, 56, 4, 62, 62 जो बच गया वह सुन्य इस परकार 62 का दुई आधारी संख्यां हमें प्राप्त हुआ एक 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 जीरो इसी तरीके से हम अंठानमे का भी ग्यात कर सकते हैं अंठानमे का भी इसी तरीके से ग्यात किया जा सकता है तो दोस्तों अंठानमे के साथ साथ हम आपको कुछ संखियां और दे देते हैं जिसका आप ग्यात करोगे भार विधी से भार विधी से उमीद करते हैं कि आप सभी संखियों का भार विधी से दुवियाधारी संखियां ज्यात करेंगे चाहे वो भार विधी हो या भार विधी आप इसका दुवियाधारी संखियां आराम से ग्यात कर सकते हैं यह हम लोगों के बार्मी के फिजिक्स का एक टॉपिक्स है दुवियाधारी संखियां पध्यति जिसे आप भली भांती समझ गये होंगे कि ग्यात कैसे करना है तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लेक्स करें, कमेंट्स करें जिससे हमें अगला वीडियो बनाने में सुविधा होगी इसके आगे का भाग हम अगले वीडियो में आपको देंगे तब तक के लिए जाहिंद सुबरात्री